गेहूँ के अंदर जो गोब अवस्था है वो लगभग स्टार्ट हो चुकी है। तो गोब अवस्था के अंदर हमें जो फर्टिलाइज़र है वो किस तरह से मेंटेन करने हैं या फिर हमें कौन कौन सी जो खादें हैं वो देनी चाहिए और किस मात्रा में या फिर किस रेशो के हिसाब से देनी चाहिए ताकि पूरी की पूरी जो न्यूट्रेंट है वो पौधा अपटेक कर सके या पौधा उस चीज़ को यूज़ कर सके। किसान साथियों, गोब अवस्था में अगर आपकी गेहूँ आ चुकी है तो इस समय आपको ज़ीरो बावन चौंतीस जो एन पी के आता है उसके साथ में जो बोरोन एक सौ बीस ग्राम वो देना काफ़ी ज़्यादा अनिवार्य हो जाता है। गोब अवस्था के टाइम में जो हमारी फसलें होती हैं वो ज़ीरो पॉइंट बावन पॉइंट चौंतीस जो रेशियो है उसके अंदर जो खाना है वो लेना पसंद करती है, यानी कि एन पी के जीरो बावन चौंतीस जो है वो इस स्टेज के लिए सबसे सुफिशिएंट है। अगर गोब अवस्था से पहले अगर आपको 10 दिन या 12 दिन पहले आपको स्प्रे करनी है तो उसमें आप जीरो जीरो पचास जो है वो यूज़ कर सकते हो, क्योंकि उस स्टेज के अंदर जो हमारे पौधे होते हैं वो जीरो रेशो जीरो रेशो पचास के अंदर जो खाना है वो लेना पसंद करते हैं। इसीलिए जो एन पी के है उनका निर्माण किया गया कि पौधे की एज के हिसाब से जो एन पी के है वो बनाए गए हैं, उन्नीस उन्नीस है, अठारह अठारह है, बावन चौंतीस है या जीरो जीरो पचास है। तो इस समय जो गोब अवस्था की स्टेज आ रही है, यानी कि जो आपकी नली है, जो पाइप है वो फूल चुकी है, बाली अब तक बाहर नहीं आई है, तो आप एन पी के जीरो बावन जो चौंतीस है एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से और साथ में जो बोरोन है सौ से एक सौ बीस ग्राम आप प्रति एकड़ के हिसाब से यूज़ कर सकते हो। पानी आपको 120 लीटर अनिवार्य है, क्योंकि बोरोन की जो डोज है वो एक ग्राम एक लीटर पानी के हिसाब से रखनी चाहिए ताकि जो पत्तों के अंदर बर्निंग है वो ना आए। आमतौर पर आप लोगों ने देखा हो कि जो गेहूं की पत्तियां हैं वो बिल्कुल पतली बत्ती की जैसे लिपट चुकी है, या फिर कई जगह पर जो पत्तियां हैं वो साइड में से कट जो आपको दिखाई दे रहा है, ये जो बोरोन की डेफिशिएंसी है वो आपका जो पौधा है वो शो कर रहा है। कोशिश करें कि बोरोन की जो स्प्रे है वो कर सके। अब काफ़ी सारे ऐसे फार्मर है जो कह रहे हैं कि बोरोन npk के साथ क्या हम फंजीसाइड का स्प्रे कर सकते हैं। इस समय अगर मौसम की बात करें तो अभी तक येलो रस्ट वगैरह या फिर अन्य कोई हमारी फंगिसाइड की जो आवश्यकता है वो अभी तक है नहीं। आगे अगर आप अभी npk का स्प्रे करते हो, 15 से 20 दिन बाद में अगर आप फंजीसाइड का स्प्रे करते हो तो वो बढ़िया रहेगा, क्योंकि अभी जो मौसम है वो थोड़े से गर्म स्टार्ट हो चुके हैं। तो जैसे जैसे आगे गर्मी बढ़ेगी तो हमारा तेल चेपे वगैरह जो अटैक है वो भी होने वाला है। अभी आप अगर फंगिसाइड का स्प्रे करते हो तो आगे जाकर अगर मान लो कि 10 या 15 दिन के बाद में तेले चेपे की शिकायत हो सकती है, तब आप अकेला जो तेले चेपे वाली स्प्रे है वो कर नहीं सकते, क्योंकि तेले चेपे का जो खर्चा है वो मात्र आपको प्रति एकड़ के हिसाब से बात करें तो सौ एक सौ बीस रुपये का आता है, तो उसमें स्प्रे करने का जो खर्चा है वो ज़्यादा आ जाता है और तेले चेपे का जो स्प्रे का खर्चा है वो कम है। इसलिए कोशिश करें कि अभी फंजीसाइड npk के साथ ना मिलाएं, पंद्रह दिन का दस दिन का वेट करें। पहले आप npk का स्प्रे करो, पंद्रह या बीस दिन के बाद में जैसे आपको लगे कि हल्की जो हमारी फंगस बीमारी है या तेले चेपे का अटैक हो चुका है तो फंगिसाइड और जो तेले चेपे वाली दवाई हैं उनका मिला करके स्प्रे करें। उम्मीद करता हूँ किसान साथियों जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।